नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्टूब परिवार अस्ट्रेंट इलाइट में प्यार दोस्तों आज हम आपको जार्खन जीके का एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक क्लियर करवाने वाले हैं जिस टॉपिक का नाम है जार्खन का एतिहासिक परचय जी हाँ आज हम आपको जार्खंड का एतिहासिक परचे से संबंदित सारे महत्पूर्ण परस्णों को क्लियर करवाने वाले हैं इसलिए आप लोग वीडियो में सुरू से अंतक बने रहिएगा आएए देखिए एतिहासिक परचे जार्खंड का एतिहासिक परचे से संबंद पहला सवाल जारखंड राजी का नाम जारखंड क्यों पड़ा जी हां तो आपका उत्तर हो जाएगा option number C बन एवं जाडियों की बहुलता के कारण option number C आगे बढ़िये प्रस्न संख्या दूसरा जारखंड प्रदेश का सरपर्थम उलेक मिलता है जी हां तो आपका उत्तर हो जाएगा option number D एत्रे ब्रह्मन में जारखंड प्रदेश का सरपर्थम उलेक मिलता का एत्रे ब्रह्मन में आगे बढ़िये प्रस्न संख्या तीसरा जारखंड सब्द का सरपर्थम उलेक कब किया गया तो आपका उत्तर हो जाएगा तेरहभी सताब्दी में जी हां सब्द का सरपर्थम उलेक कब किया गया तो तेरह भी सताब्दी में किया गया आगे बढ़िये प्रस्न संख्या चार रिग बेद में जारखंड का उलेक किस नाम से किया गया है तो आपका उत्तर होगा ओप्सन नमबर सी की काटा नाम देश्वानार्थ या की कट प्रदेश जी हां किस बेद में जारखंड को ब्रात्य नाम से शंबोधित किया गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा option number B अतरवेद आगे बढ़ जाईए प्रस्ण संख्या 6 बैदिक साहित्यों में जारखंड की जनजातियों के लिए निम्ण में से किस सब्द का परियोग किया गया है जिहां बैदिक साहित्यों में जारखंड की जनजातियों के लिए निम्ण में से किस सब्द का परियोग किया गया है तो उत्तर हो जाएगा आपका B असुर असुर सब्द का परियोग किया गया है प्रशन संख्या सात्वा निम्र में से किस बेद में असुरों को लिंग पूजक या सिश्नों का देव कहा गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा ओप्शन नमबरे रिग बेद आगे बढ़िए प्रशन संख्या आठ तुजू के जहांगिरी आप जानते हो जहांगिर की आत्म प्रशन संख्या नो कोटिली के अर्थ सास्त्र में जार्खंड प्रदेश को संबोधित किया गया है किस नाम से तो आपका उत्तर हो जाएगा कुकुट जी हां कुकुट नाम से जो है शंबोधित किया गया है कहां कोटिली के अर्थ सास्त्र में जार्खंड प्रदेश को हा आप कोटिल कौम थे तो चंद्रगुप्त मौर्ज के महामंतरी चानक के थे उन्हीं का अनिनाम है कोटिल विश्नोगुप्त यानि कोटिल विश्नोगुप्त के नाम से वो विख्यात हैं यह कौम थे चंदगुप्त मौर्ज के महामंत्री थे कोटिल कानि नाम चानक के विश्नोगुप्त आगे बढ़िए प्रस्न संख्या 10 किस गरंथ में जारखंड काउलेक पुंडर नाम से किया गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा एत्रे ब्रह्मन ओप्शन नंबर B जी हाँ एत्रे ब्रह्मन जारखंड का उलेक जो है हान पुंडर नाम से जो है किया गया है कहाँ एत्रे ब्रह्मन ओप्शन नंबर B आगे बढ़ जाए प्रस्न संख्या 11 निम्ड में से किस गरंथ में जार्खंड की किसी दूसरे नाम से संबोधित किया गया है यानि कहने का मतलब है चार ओप्षन में जो है कौन सा गरंथ हैसा है जिसमें जार्खंड का नाम जो है जार्खंड को किसी अनी नाम से संबोधित किया गया है यानि तीन में जारखंट को जारखंट ही कहा गया होगा, किसी एक ऐसा सास्तर होगा उप्षन में, जिसमें जारखंट का अन्य कोई नाम होगा, तो आपका उत्तर हो जाएगा उप्षन नमबर A, कोटिल का अर्थसास्तर, जिसका जिक्र हमने पीछे किया है, कि कोटिल के अर् तो सास्तर में जारकंट को कुकुट या कुकुट देश के नाम से सम्भूदित किया गया है आगे बढ़ जाईए, प्रस्ण संख्या 12 तॉलमी ने जारकंट को किस नाम से सम्भूदित किया गया है तॉलमी कौन थे तो तॉलमी जो थे एक यूनानी खगोलविद और वोगोलवेता थे तॉलमी ने ज्ञारखंड को किस नाम से संबोधित किया है तो आपका उत्तर हो जाएगा मुंडल ओप्सन नमबर D प्रस्न संख्या 13 बायू पुरान नामक गरंथ में ज्ञारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा ओप्सन नमबर D मुरंड आगे बढ़िए प्रस्ण संख्या 14 बिश्णु पुरान नामक गरंथ में जार्खंड को जो है किस नाम से संबोधित किया गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा हरा आप्षन नंबर B मुंड क्या हो जाएगा आपका मुंड आपने पीछे प्रस्थ में देखा मुंड बायो पुरान में, जबकि अगला जो परस्ण है आपका, वह विश्नु पुरान से संबंदित है, विश्नु पुरान नामक गरंथ में जो है, जारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है, तो आपका उत्तर हमने क्या बोला, आपका उत्तर हो जाएगा मुंड, वहां था मुरंड यहां हो जाएगा आपका मुंड, जी हां, ओप्सन नमबर बी, आगे बढ़ी, प्रस्ण संख्या 15, चलिए, फाहियान द्वारा जारखंड काउले किस नाम से किया गया है, तो आपका उत्तर हो जाएगा, कुकुट लाड, जी हां, अब फाहियान कौन था, फाहिया जारखंड काउले किस नाम से किया गया, कुकुट लाड के नाम से, आगे बढ़ा जाए, प्रस्ण संख्या 16, भागवात पुरान में जारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है, तो उत्तर हो जाएगा आपका कीकट प्रदेश, जी हां, कीकट प्रदेश, ओप्शन न बुकानन ने जो है, किस अस्थान से लेकर बीर भूमी तक के संपूर्ण पठारी छेतर को जारखंड के रूप में बर्नित किया है, तो आपका उत्तर हो जाएगा, ओप्शन नंबर सी, बनारस जिहां, बनारस से लेकर बीर भूमी तक बीर भूम तक जो है, के संपूर्ण पस्मी फ्रेंटियर एजनसी का मुख्याले कहां था जिसे बाद मेराची के नाम से जाना गया तो आपका उत्तर हो जाएगा किसुनपूर option number C प्रस्न संख्या 20 जारखंड सब्द का पर्थम पूरा तात्विक परमान कहां से प्राप्थ हुआ है तो हमने पीछे भी चर्चा कर दिया था कि 13 वी सदी के तावरपात्र से option number B आगे बढ़ी प्रस्न संख्या 21 महाभारत काल में जारखंड निम्मे से किस ब्रेदरत बंसी समराट के अधिकार छेतर में था तो उत्तर हो जाएगा जरासंध जरासंध के अधिकार छेतर में था option number D प्रस्न संख्या 22 महाभारत के दिखविजय परव में जारखंड की चर्चा किस नाम से की गई है तो आपका उत्तर हो जाएगा option number D पुंडरिक प्रस्न संख्या 23 महाभारत में जारखंड के लिए निम्य से कौन सा सब्द परियुक किया गया है तो महाभारत में जारखंड के लिए जो सब्द परियुक किया गया वह आपका क्या है आपका उत्तर हो जाएगा पसु भूमी महाभारत में जारखंड के लिए कौन से नाम का परियुक किया गया है पसुभुमी आगे बढ़ी प्रस्न संख्या 24 असोग के तिरहवे सिरालेख में ज्यारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है तो उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमबर C अटावी असोग के तिरहवे सिरालेख में ज्यारखंड को 28 नाम से संबोधित किया गया है प्र प्रस्ण संख्यां 26 प्रस्ण संख्यां 29 तो सबसे पहले चर्चा हो जाए मलिक मुहमद जाईसी का मलिक मुहमद जाईसी जो थे वो सेरसा के शमकाली थे तो मलिक मुहमद जाईसी के निम्मे से किस गरंथ में जारखंड सब्दका उलेक किया गया तो उनका जो गरंथ पदमबद उसमें जारखंड सब्दका उलेक किया गया है आगे बढ़ जाए प्रस्ण संख्या 30 आइने अकबरी में जारखंड के लिए कौन सा नाम परियुट किया गया है तो कोकरा भी जी हाँ कोकरा भी और खंकरा भी यानि उप्रोक्त दोनों नाम का परियोग जो है जारखंड के लिए किया गया है आइने अकबरी में तो यहां था आपका ज्हारखंड का एतिहासिक परचे से संबंधित सारे महतपुर्ण प्रस्ण जिहां इसका भी पेडियोप टेलिग्राम चनल पे डाल दिया गया है जो अस्ट्रेट डिलिट के राम से ही है तो जो लोग टेलिग्राम चनल को जोईन ने कियें सबसे पहला आ यहां और भी किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए जहां जो ची आपको लगे उसको पविडियो जरूर लिक कर आपको बताएं तब आगे का वीडियो जो उसी अधार परम तयार करके आपको देंगे वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धान्य बात